Hello everyone, welcome back to our channel. आज के इस video mein, मैं आप लोगों के साथ में क्लास थर्ड के लिए इंग्लिश के टेस्ट पेपर लेकर के आई हूँ। आपके बच्चे क्लास थर्ड में हैं, उनके बहुत ही जल्द जो है टेस्ट होने वाले होंगे। तो आप अगर बच्चों की प्रैक्टिस करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर थोड़ी भी आपको पसंद आएगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है, write these words in the correct columns. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और नीचे जो है कॉलम बनाया गया है और इन कॉलम्स में बच्चों को इन वर्ड्स को फिल करना है। ये जो क्वेश्चन है ये नाउन्स से रिलेटेड है, तो बच्चे अच्छे से नाउन्स पहचानना सीखेंगे इससे। फर्स्ट है जैसे हॉस्पिटल। हॉस्पिटल जो है एक प्लेस का नेम है, तो यहाँ पर हॉस्पिटल आएगा। नेक्स्ट वर्ड है ऑरेंज, जो कि एक थिंग है। नेक्स्ट है पैरेट, जो कि एनिमल वाले कॉलम में आएगा। नेक्स्ट है अंकल, जो कि पीपल वाले कॉलम में आएगा। नेक्स्ट है टाइगर, जो कि एनिमल वाले कॉलम में आएगा। फिर है मैट, जो कि एक थिंग है। फिर है स्नेक, जो कि एक एनिमल है। नेक्स्ट है स्कूल, जो कि प्लेस है। नेक्स्ट है बस स्टॉप, जो कि प्लेस है। नेक्स्ट है टीचर, जो कि आएगा पीपल में, क्योंकि पर्सन है ये। नेक्स्ट है डॉक्टर, ये भी पर्सन है। नेक्स्ट है टेबल, जो कि एक थिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है underline the common nouns and circle the proper noun. यहाँ पर अंडरलाइन करना है कॉमन नाउन्स को और सर्कल करना है प्रॉपर नाउन को। प्रॉपर नाउन क्या होते हैं? किसी भी पर्टिकुलर पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग के नेम को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं, यानी कि जब हमें पता हो कि हम किसकी बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है कॉमन नाउन्स। कॉमन नाउन जो कि हम कॉमनली यूज़ करते हैं किसी भी पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग के लिए, यानी यहाँ हमें पता नहीं है कि हम एग्जैक्टली किसकी बात कर रहे हैं। फर्स्ट है Nikhil went to buy a pen. अब देखिए यहाँ पर निखिल जो है प्रॉपर नाउन होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें पता है निखिल एक लड़के का नाम है और उस लड़के को हम जानते भी हैं, मतलब उस लड़के की हम बात कर रहे हैं जिसका नाम कि निखिल है। नेक्स्ट यहाँ पर होगा पेन, जो कि कॉमन नाउन होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर पेन की बात हो रही है। अगर किसी पर्टिकुलर ब्रांड के या किसी पर्टिकुलर कंपनी के पेन की हम बात करते तो यहाँ पर वो प्रॉपर नाउन होता। नेक्स्ट है my sister read Black Beauty last summer. तो यहाँ पर सिस्टर होगा अंडरलाइन, क्योंकि कॉमन है। यहाँ पर अगर उसका नाम लिखा होता तो वो प्रॉपर होता। ब्लैक ब्यूटी किसी शायद बुक का नेम है तो इसीलिए ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, सर्कल हो जाएगा। नेक्स्ट है we sit by the river every evening. तो यहाँ पर रिवर जो है ये कॉमन नाउन है, इवनिंग भी एक कॉमन नाउन है। नेक्स्ट है the bird is building a nest. तो यहाँ पे बर्ड और नेस्ट दोनों ही क्या है, कॉमन नाउन है। नेक्स्ट है write four proper nouns for these common nouns and read them. तो यहाँ पर देखिए बच्चों को क्या करना है, जो भी कॉमन नाउन दिए हैं उनके लिए प्रॉपर नाउन यानी कि उनके नेम लिखना है। जैसे कि है रिवर्स, तो रिवर्स के फोर नेम्स यहाँ पर बच्चों को लिखना है, जैसे कि गंगा हो गया, यमुना हो गया, नर्मदा और एक हो जाएगी गोदावरी। नेक्स्ट है सिटीज़। तो यहाँ पर कोई भी फोर सिटीज़ के नेम लिखना है, जैसे कि मुंबई, दिल्ली, कोलकाता और हो जाएगा चेन्नई। नेक्स्ट है पीपल, यानी कि किसी के भी नाम लिख सकते हैं, राहुल, नेहा, पूजा, कार्तिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है rewrite the sentences with the correct plural forms of the underline words. यहाँ पर अंडरलाइन किए हुए हैं वर्ड्स और यहाँ पर देखिए नंबर भी लिखा हुआ है, नंबर के साथ में बच्चों को इन वर्ड्स को दोबारा लिखना है, पूरा सेंटेंस ही दोबारा लिखना है। The postman brought a letter today, और अब कितने लिखना है हमें, फाइव। तो जब फाइव लेटर होंगे मतलब कि वो लेटर नहीं रहेंगे, उसके प्लूरल फॉर्म में आ जाएंगे, मतलब हमें क्या लिखना होगा, the postman brought five letters today. Next होगा रवि प्लेज फुटबॉल विथ, अब यहाँ पे नंबर है टू फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट द करेक्ट सिंगुलर और plural form of the given words. यहाँ पर जो भी वर्ड दिए इनके करेक्ट सिंगुलर वर्ड, अगर प्लूरल दिया तो सिंगुलर लिखना है और सिंगुलर दिया है तो प्लूरल लिखना है। फर्स्ट है माउस, माउस का हो जाएगा माइस, ये सिंगुलर है ये प्लूरल है। वाइफ का हो जाएगा एफ ई है तो यहाँ पर क्या होगा, एफ ई हटेगा और वी ई एस आ जाएगा। नेक्स्ट है स्टोरी, तो यहाँ पर देखिए वाई के जस्ट पहले क्या है, वाउल है या कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट है तो यहाँ पर क्या होगा, वाई हटेगा और आई ई एस लग जाएगा। अगर वाउल होता तो सिंपल ऐसा था। शीप जो होती है उसका कोई प्लूरल फॉर्म नहीं होता, सिंगुलर में भी शीप है और प्लूरल में भी शीप ही हम बोलेंगे। फिर है वॉचेस, यहाँ पर देखिए ई एस लिखा है मतलब कि ये प्लूरल है, इसका सिंगुलर हो जाएगा वॉच। गीज, यहाँ पर देखिए डबल ई है, ये प्लूरल फॉर्म में है, इसका सिंगुलर हो जाएगा गूज।
तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। थोड़ा भी अच्छा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल पर एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.